नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया वोइस सब्सक्राइब आपके साथ शुतियंगर बिलिटिन करेंगे शुरुवात मुझफर नगर से बड़ी खबर सामनी आ रही है मुझफर नगर के दोरे पर हैं मुख्य मंत्री योगिया दितिनात मीरापूर सीथ पर उक्ठनाओ को लेकर जनसभा करेंगे मोरना इंटर कॉलेज में विशाल जनसभा को करेंगे संबोधित मुख्य मंत्री योगी वोटर्स के साथ खॉलिज में करेंगे बातचीत रालोद सुप्रीमो जैन चौधवी भी सभा में होंगे मौचुगोड एंडीय प्रत्याश्टी मितलेश पाल के समर्थन में जन सभा होगी मुख्यमंत्री के सुडक्षा को लेकर श्रासन प्रशासन अरट है और ऐसे में मुख्यमंत्री युग्याद इतनाथ है मीरा पूर सीट बेहत एहम सीट मानी जारी है सपा भी लगातार इस सीट को लेकर दावे भत रहे है और ऐसे में देखना बेहत दल्चस्प होगा कि जनता जनादेश किसके पक्ष में देती है लेकिन आज मुख्यमंत्री युग्याद इतनाथ और मीरा पूर सीट को लेकर चुनावी हुंकार भरेंगे उग्चुनाव को लेकर जनसभा करेंगे जनता से वोट की अपील भी करते हुए नसर आएंगे तो बीजेबी पार्टी की तरफ से लगातार सियासे हुंकार भरी जारी है उग्चुनाव को लेकर सियासत भी तेज है आज मुख्यमंत्री युग्याद इतनाथ एंडी प्रत्यासी मितलेश पाल के समर्खन में जनसभा करेंगे जनसभाधन करते वे लोगों से वोट की अपील करते वे मुख्यमंत्री योग्याद इतनाथ नज़र आएंगे तो मुख्यमंत्री योगी वोटर्स के साथ कॉलिस में बातचीत करेंगे पही गाजियाबाद से बड़ी खबर साथ ने आ रही है सियम योग्या अधित नाथ का गाजियाबाद दौरा उप्चुनों में पन्ना प्रमुखों के संग करेंगे हैं बैठक बीजेपी कारेकरताओं को संबोधित करते वे करेंगे मार्ग दर्शन और शाम चार बगए सरस्वती शिशू मंदर स्कूल में करेंगे बैठक मतदान से पहले होगा रोड़ शो और जनसभा तो गाजियाबाद चुनाओ को लेकर हुँकार परते वे सियम योगिया अदित नाथ नजर आएंगे वेहद सक्रिये नजर आरे है सियम योगी और ऐसे में बीजेपी कारेकरताओं को संबोधित करेंगे जीत का मंत्र देते हुए नसर आएंगे गाजियाबाद वो सीट है जहां बीजेपी कासवालों से दब दबा है और ऐसे में सपा भी यहाँ पर जो राजमाइश करती हुई नसर आ रहे हैं खुछ दिन पहले ही सपा प्रमुख अखिलेश रादव गाजियाबाद के दोरे पर थे उन्होंने भी अपने कारे करताओं को जीत का मंत्र दिया था और एक बार फिर अब सियम योगी चुनावी हूंकार भरेंगे गाजियाबाद में तो चुनाव में पन्ना प्रमुखों के संग बैठक करेंगे बेहत एहम बैठक की मानिक जा रही है बीजेपी कारिकरताओं को संबोधित भी करते हुए मार्ध दर्शन देने का ताम करें तो सांद चार बजे सरस्वती शिश्रुमं मंदर स्कुल में ये बैठक की जाएगी हमारे साथ हमारे समादाता प्रवीन कुमार जाज़ जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ चुके हैं प्रवीन कितने बजे स्यम्योगी गाजयवार पहुचेंगे आगी का क्या कुछ कारिकरम रहने वाला है जी सुद्टी आपको बता दे आज परवीन के मुखे मंदर स्वारे से जुरित इसे वह आज गाजयवार के मुझेवार के वाजयवार के बाद तीन बच्छा 25 निट तक गाजयवार कर आएंगे और चार बज़े जो है वो कारे पक्ता को संबोजरिं करेंगे जो है परटी के अपने जो नगाता अपना कार्यकरम रखने हैं और चुनाब पर्टार में लगे हुए एसने आज पढ़ेश के मुझ्के मंतरी खुद आज चारवजे जो है जो है जाज़बाद में एक संबेलन करने जाये जिसने पन्ना परिकूपूपूपूपूपूपू सबसे सुरक्ष सीट बीजेपी के लिए क्या कुछ ऐसे में बीजेपी की तरुसा यारनीती बनाई गई है में कि यहां पर कशे है जिलने में हम इसाज़ परिकूपूपूपूपि यहां से पनाएं गया बीजेपी के लागत है जो है लगातार कड़े की तक्तर देखने को मिल लेगे तिर्कों नहीं मुखरला इस्वार गाजवात के उसके नाव में होने वाला सप्पा कोई गठ बंदन है कामेरेश के साँ इंडि गठ बंदन पक्रतियाशी है गलिष परनाष्य आते हैं जो कि सिम्गराज राटा वहा है और बस पर बस पर इस्वार गेश्चे समाज के परक्रतियाशी उपकरते हुए उन्होंने उनको प्रक्रतियाशी बनाए बिल्कुल आज जोच भणने की कोशिश के जाएगी चुनावी हुंकार फढ़ेंगे जीत का मंत्र भी स्यम योग्या दितनात कारे करताओं को देते वे नसराएंगे कितना बोटर्स सेथ लगा पाएगी समाज सादी पाठी इंडिया गटवंदन प्रतियासी यह जो की शपाइब का जेतर लुटन को प्रतियासी आखाया है जो कि लाइन पास ट्रेटर में 4 लाख से ज़रदा वोटर है और पूरे अगर ज़ाज बाद करें तो यहां पर आच लाख से भी ज़रदा वोटर जिसमें सा आिब हो दे जुर्ध आते हैं कि इस लाइन पाथ फेडर्म को लुबाने के लिए कि बन्हों कीघे जो है बिल्कुल वोटो में सिंध्वारी की कोशिस क्या काम्याब रहती है देखना बेहद एहम होगा साथी साथ आज जो चुनावी हुंकार भरेंगे दल्चस्प यह है क्योंकि गाजियाबाद सीट बीजेपी का दबडबा माना जाता है कि इतना दल्चस्प है यहां का सियासी क्वेश्ट है जी आपकी आज बुक्ति मंती जो आएंगे किसी बारी यह दोरा कर गए देए लेकिन इस वाज चार वज़े का जो उनका दोरा है नहरी नगर के यूवा तरस्वति इसका मंदग में होगा पन्ना पर्मु की मिटिंग में इस अधि करेंगे और कारे कट्ताओ की मज़ती से आँवे काम करने का मंत्र देने की बात करेंगे राजस्थापना दिवस के पुर्व दिवस पर रेस कोर्स में स्वक्षता कारिक्रम में प्रतिभाग किया है और जारू लगा कर स्वक्षता का संदेश्ट देते हुए नसराई इस अफसर पर मुख्य मंत्री ने देरादून नगर निगम के अंतरगत स्टीट लाइट की शिकायत के लिए बनाए गए क्यूर स्कैनर का शुबारम भी किया या स्कैनर देरादून नगर निगम के अंतरगत लगी स्टीट लाइट के खंबो पर लगाया जाएगा स्ट्रीट लाइट खराब होने पर कोई भी वक्ती इसे स्कैन कर शिकायत दर्ज करा सकता है मुख्य मंत्री ने कहा है कि अल्मोडा के मर्चूला में बस हाथ से में दिवंगत के लोगों को स्मृती में आज प्रदेश भर में स्वक्ष्टा और सेवा के कारेकरम आयोजित किये जा रहे हैं आज जे इस्तापना दिवस की आज पूर्ब संध्या है एक दिन पहले हम सब लोगों ने हमारे प्रदान मंत्री आदर्णी मोदी जी के नेतुत्में पूरे देश के अंदर स्वच्च भारत अभियान चला था और उसके दस बर्स पूरे हुए है निरंतरता से देश स्वच्चता की और आगे बढ़ाया और हमारा राज जी परेटन की दिरिष्टी से सरदालों की दिरिष्टी से तीर थियात्रों की दिरिष्टी से पूरे देश दुनिया के लोग यहां आते हैं इसलिए हमारे राज्ये में सुच्छता होना बहुत जरूरी है और हमारे प्रधान मंत्री जी ने जो कहा है कि स्वी सदी का तिसरा दसक उत्राखंड का दसक होगा उस दिशा में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं हर छेतर में आज उत्राखंड अपने मुकाम की और आगे बढ़ रहा है लक्षी की और आगे बढ़ रहा है और कल से हम 24 साल पूरे करके 35 साल में जा रहे हैं इसलिए सभी लोग इस सुच्छता के अभियान में भी सहवागी बने फिलार रुकेंगे चूटी से ब्रेक के लिए फार अलोटेंगे ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है खबरों बरते आगे बॉलिवूट के सूपरस्टार शारुखान को जान से मानी की धमकी मिलने की खबर राजधानी में आग की तरह फैल गई है मुंबई पुलीस अला चूट गई है इस पर मुंबई पुलीस उन्हें समन दे कर लौट गई है शारुखान के घर मन्नत की सुरक्षा बढ़ा दी गई है शारुखान को धमकी राइपूर से दी गई है इस मामले पर मुंबई पुलीस ने फैजान नाम के शक्स से राजधानी के पंडारी थानी में पुछता चुपी किया इंडिया वोइस के समदाता मनुद शुकला से एक खास बात चीट की है राइपूर सी एस पी आईपी एस अजय कुमार ने क्या कुछ बताया अजय को अजय को अजय को कि पचास लाग दो नीदों जान से मार रहेंगे उस पे एक मुंबई पुलीस आई ती है राइपूर यहां पे उसे पुस्ताश करने के लिए जान से माने की धंकी मिल रहें सलमान खान को मिल चुकी है और अब सूपरस्टार शारू खान को भी जान से माने की धंकी मिली है इस कबर पर जादे जानकारी के साथ हमारे समार्दाता मनुझ शुक्ला मार साथ जूब चुके है मनुझ क्या कुछ जान कारी है, सुपरस्टार शारू खान को जान से माने की धंकी मिले क्या कुछ अभी तक परशास就ैन के दरों से कारवाई की गई जी शुरुसी आपको बता जो पूपिशी जिस समय ये राज़ानी रायपूर में ये जानकारी मिली की ताहरुप्षान को कोई जान से मादने की धंकी दिश्या है और रायपूर का निवासी है पूरे रायपूर में एक दासक शियमत गई और लोगों में उस्पा देशने को म पूरे जान के दिश्या है और आपको बता जो कि माराज की बांदरा खाने की दूपिशी जिस मामले की चानबिन करने को इसको लेकर जो है यहां पर पूरत बिंग है चर्चा का बिच्वार बना रहा कि अखिरकार रुप्षान जो है बाली बोश्य पर इस्टार अभनेता जाते हैं तो इसके चलुप जन्ता मिले जाउस फुक्ता बेखने को मिली की चाहता है जो उते घंके दिया था रुप्षान को और क्यों मारना चाहता है तो इसके लेने के लिए राइपुशी जन्ता का पूबा से जवाई इसी मुद्ब को लेकर काफी चाश्य पर चाहत लाग रुप्या दो या जान से मार दिये जाओगे तो और वही पाईजान जो है उनका बयान सामने आया कि उनके मुबाइल दो तारिक को गायब हो गई थी जिसकी रिपोर्ट उन्होंने राजानी के खमार्डी साने में गज़ भी कराई थी जिसकी फाईयार की काफी प्राइजान को लिए लेकिन फैजान का साफतोर पर कहना है कि उजे साजिश के तहत फसाया जा रहा है सवाल ये है मनुष क्योंकि अब फैजान को हिरासत ने ले लिया गया है अब आगी की पुलीस पर शासन कारवाई किस तरीके से करेगी क्योंकि फैजान लगातार इस पूरे मामले पर राजहारता हुआ नसर आ रहा है और कहा भी है कि उसका मुबाइल चो फैजान को महाराज पुलीस ने कोज दिया है और उनको 14 तारिक को फिर पर मुंबाई बुलाया है कि पूस्ताच करने के लिए तो वही फैजान का आरोप है कि कलमान खान द्वारा इस फिल्म में हिरर मारने की बाद सामने आई थे जिसमर इनों ने भी किती उसी बाद की उस तो बिल्कुल फैजान का कहना है कि वह पुलीस परशासन का सग्योग करेगा क्या फैजान के अलावा पुलीस परशासन को कोई और लीड मिली है मनुद् सब्सक्राइब लेकर काफी सुर्खियों में मामला है इसकी पुलीस भी इसका को लाता तो जब शारुक खान को यह धमकेबरा कॉल गया तो अहां उस वक्त का उस वक्त मुबाइल फोन का लोकेशन कहा था क्या को जानकर इसको लेकर मिल रही है मुबाइल फोन का लोकेशन राइपूर में ही बताया चा रहा है और ऐसे में फैजान पर कारवाई की सुई लटक रही है देखना बहुत दलचस्प होगा क्योंकि फैजान ने साफतार पर कहा है कि उसका मुबाइल फोन चोड़ी हो गया था ऐसे में पुलिस परशासन की आ अलपसंख्यक दर्जे को बढ़करार रखा है अलिगर्ण मुस्लीम विश्वे द्याले यानि की एम यू के अलपसंख्यक दर्जा को लेकर सुप्रीम कोट में अपना फैसला सुनाया इस मामले में सम्विधान पीट की तरफ से चार अनुपाद तीन के बहुमत से तैसला आया है भारत के मुख्य नयाएधीर्श डीवाई चंदर्चूर की अगवाई वाली साथ सदस्य सम्विधान पीट टैकर रही है कि विश्वे द्याले काल पसंखिक संथान का दर्जा बना रहेगा या नहीं इससे पहले CGI चंदर्चूर की अगव्यक्षता वाली सम्विधान पीट ने इस मामले में तैसला सुड़क्षत रख लिया था इस पीट में CGI के अलावा म्यायमूर्ती, संजीव खन्ना, सुरेकांत, जेवी, पार्दिवाला, दिपांकर दता, मनोज मिश्रा और S.C. शर् आया है, तो सुप्रीम कोट की दूसरी बेन चार्ज सुनवाई भी करेगी, और ऐसे में क्या कुछ फैसला आता है, देखना बेहद है, मोगात और संविधान पीट की तरफ से चार अनुपात तीर, यानि कि बवमत माइनॉरिटी के फैसले में ही आया है, और ऐसे में अल्प पर श्रासन की भी तैनाती की गई है, तो इस कबर पर जादा जानकारी के साथ हमारे समधाता महमद शहनवाज हमारे सज़र चुके है, शहनवाज क्या कुछ जानकारी सुप्रीम कोट की दूसरी बेंच आज सुनवाई करेगी, और बहमत का फैसला एम्यू के माइनॉरिटी स्टेटरस को लेकर आ रहा है और आप लोगती सब्सक्राइब करें विए इस जबन का पाहर है तो इज़र आपकी बात करें शहनवाज सुप्रीम कोट ने ये फैसला सुनाते वे क्या कुछ टिप नि दिया गया क्योंकि हाई कोट के फैसले को पलट दिया गया है सप्रीम कोट में, ऐसे में क्या कुछ द साथ जजो के बिंच ने बहुमत का फ्रस्ला माइनॉर्टी स्टेटस को लेकर सुनाया है आप शाहिनवाज एम उनिवर्सिटी के पास ही है मौझूद एसे में क्या कुछ वहाँ पर हल चल है चात्रों में कैसे खुशी आप शात्रों को गवारा मिठाईया बाटतर एक उची का एजार तफियों नगरागे वहाँ एमी परसाटन के दौड़ा भी इसको फाबलो को बेकर आगया जिसकर के पहत्रा आया है जाहिन नगा इसका इसका इनका ये बानना है कि ये जैसला कहीं नगरागे जिसको पत्रों मिलेगा ये फैसला सुपीम कूट मिलिया क्या एसे में खुशी के लेहर है एमी भी हालांकी प्रश्रासन की तरफ से चाक चौबन व्यवस्थाएं भी की गई है ताकि क्योंकि अगर बक्ष में फेबर में फैसले नहीं आते तो शाहनवाज इस्थिती कुछ और होती है ऐसे में पुलिस परश्रासन की तरफ से पूरी तयारी की गई है तो सुप्रीम कोट की दूसरी बेंच भी सुनवाई करेगी हालांकी इलावाराई कोट के फैसले को पलट दिया है सुप्रीम कोट ने और एम्यू का अलपस संख्यक का दर्जा बरकरा रखा है ऐसे में अम्यू की जो परिसर है उसमें पुलिस परश्रासन की तैनाती की गई है तमाम तरीके से सुरक्षा विवस्ता को चाक चौबन भी क्या गया है सुप्रीम कोट की दूसरी बेंच आज सुनवाई भी करेगी यह सुनवाई भी बेहर रहम होगा हमारे साथ हमारे समधाता शाहनवाज लगातार बने वे शाहनवाज जगर फैसला विप्रित आता यानि की फेबर में नहीं आता ये मुके तो क्या कुछ मौल हो सकता था और प्लीस परश्रासन की कैसी विवस्ता माँ पर क्या कुछ दिख रहा है शाहनवाज बहुत शुक्रिया इंतवाम जानकारियों के लिए तो माईनोरिटी स्टेटस से ये मुका बरकरा रहेगा ये फैसला सुप्रिम कोर्ट की तरफ से आया है SME AMU परिश्रासन में हलचल भी तेज है पुलीस परश्रासन की चाक चौबंधी भी रगातार बढ़ाई गई है आप देख सकते हैं किस तरीके से AMU परिश्र के इर्दगेर्द पुलीस परश्रासन की सकती है और फैसला AMU के पक्ष में आया है Minority Status AMU का बरकरा रहेगा फिलाल इसी के साथ इस बुलिटिनें बस इतना ही देखते रहें इंडिया वोईस